हेलो एवरीवन, वेलकम है आपका DK stitching tips में। कैसे हैं आप? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में lining वाली कुर्ती की stitching करेंगे। और फ्रेंड्स, इस कुर्ती की जो कटिंग की वीडियो है मैंने चैनल पर अपलोड की हुई है। इससे जो पिछली वीडियो गई थी उसमें बताया है, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी और आई बटन में दे दूँगी, आप चेक कर लीजिएगा। और फ्रेंड्स, पूरा देखना वीडियो को, बहुत ही इजी तरीके से मैं आपको बताऊंगी। और अगर आप भी इस तरीके से lining को अटैच करते हैं तो आपकी कुर्ती की बहुत ही फिनिशिंग से फिटिंग आएगी और जो कुर्ती है इधर उधर नहीं घूमेगी। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने कटिंग कर लिया था कुर्ती को और ये बैक और फ्रंट जो पार्ट हैं उनको अलग-अलग करके मैंने इस तरीके से रखा हुआ था। तो इसमें हमने सबसे पहले क्या करना है, देखिए lining को लेना है, ठीक है। तो lining को हमने सबसे पहले नीचे से फोल्ड करना है, ठीक है। ये यहाँ से पैर पैर का मार्जिन हमने दबाते हुए यहाँ पर मैंने इसको फोल्ड कर लिया है। अगर आप चाहते हैं तो इसकी फोल्डिंग जो है उसको आप चौड़ी भी रख सकते हैं। तो ये देखिए, तो दोनों पार्ट इसी तरीके से हमने फोल्ड कर लेने हैं। उसके बाद ये देखिए, lining को इस तरीके से खोल के अच्छे से बिछा लेना है और हमने कुर्ती का एक पार्ट लेना है। और फ्रेंड्स, यहाँ पर ध्यान रहे कि जो हमने बैक पार्ट अगर lining का लिया है तो बैक पार्ट ही हमने कुर्ती का लेना है, ठीक है, क्योंकि हमने कटिंग करते समय इसकी कटिंग उसी के अकॉर्डिंग की थी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये फ्रंट पार्ट ले लिया है, दोनों फ्रंट पार्ट लिए हैं ये देखिए। और इसको अच्छे से सेट करेंगे। देखिए नीचे की साइड मैंने lining को रखा है और जो कुर्ती है उसका सीधा साइड ऊपर की साइड है, ठीक है। और सबसे पहले हमने यहाँ से सिलाई को स्टार्ट करना है और lining को अटैच कर लेंगे इसमें, इसको कच्चा करेंगे। जो सिलाई हम लगा रहे हैं वो कच्ची सिलाई लगेगी हमारे यहाँ पर, ताकि जो lining है वो अच्छे से सेट हो जाए। और फ्रेंड्स, इसमें ध्यान रखना है बीच में हमारे इसमें बल वगैरह नहीं होना चाहिए। हाथ से अच्छे से प्रेस करते हुए lining को एक साइड पर निकालते जाएंगे। देखिए इस तरीके से अच्छे से सेट करेंगे सिलाई को लगाते समय। और ये देखिए, जिस साइड में जो एक्स्ट्रा हमारा कपड़ा निकल रहा है उसको हमने निकाल देना है। ऐसा नहीं करना है कि जो कपड़ा हमारा साइड में है उसको हम बीच में लेकर आ जाएं, ठीक है। ऐसे अगर हम कर देंगे तो इसमें झोल आएगा, बल आ जाएगा हमारी कुर्ती में। अब देखिए साइड से जो एक्स्ट्रा कपड़ा हमारा कुर्ती का निकला हुआ है तो उसको हम कट कर देंगे। कई बार lining का निकल जाता है, कई बार कुर्ती का निकल जाता है, तो उसको हमने कट कर देना है। और दोनों पार्ट हमने इसी तरीके से रेडी कर लेने हैं। अब उसके बाद ये देखिए स्लीव्स की भी हमने यहाँ पर ये कटिंग कर ली थी, आपने देखा वीडियो में, जो पिछली वीडियो गई है उसमें कटिंग बताई है, आप देख लीजिए।
तो यहाँ पर जो हमारी स्लीव्स है उसमें ज्वाइंट लगेगा। तो ये देखिए जो ऊपर वाला जो पार्ट है उसके भी हमने दोनों पार्ट लेने हैं और जो ज्वाइंट लगेगा उसमें भी अलग से lining की भी कटिंग की हुई है और जो मेन फैब्रिक है उसमें भी, ठीक है। तो इनको भी हम ज्वाइंट कर लेते हैं। ये देखिए बीच में दोनों हमारे कुर्ती के फैब्रिक है और नीचे की साइड lining है ऊपर की साइड lining है, ठीक है। इसमें अंडरग्राउंड सिलाई नहीं लगाई हमने, नॉर्मल सिलाई से हमने अटैच करने हैं। अब देखिए दूसरी साइड पर भी हम इसको अटैच कर लेते हैं। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर अटैच कर लेने हैं और इसमें हम फिर इंटरलॉक कर देंगे, ठीक है। अब उसके बाद ये देखिए एक टॉप स्टिच हमने यहाँ पर लगानी है ताकि जो हमने सिलाई लगाई है वो अच्छे से बैठ जाए, जो कपड़ा है हमारा वो उठा उठा नहीं रहेगा टॉप स्टिच अगर हम लगा देते हैं तो। तो ये देखिए मैंने रेडी कर लिया है। अब देखिए यहाँ पर इसको स्लीव्स को भी हम कच्चा करेंगे, देखिए इस तरीके से, ताकि जो हमारी स्लीव्स है उसमें भी बल वगैरह ना आए अटैच करते समय। तो ये इस तरीके से हमने स्लीव्स को भी कच्चा कर लिया है और इसमें भी एक्स्ट्रा जो कपड़ा है उसको हम कटिंग कर देंगे और दोनों स्लीव्स हम इसी तरीके से रेडी कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये रेडी कर लिया है। अब देखिए फ्रेंड्स इसमें जो स्लीव्स है उसकी फ्रंट जो आर्म होल की छटाई थी वो हमने नहीं की थी कटिंग करते समय, तो उसकी छटाई हमने यहाँ पर कर ली है। और ये देखिए जितनी हमारी जो स्लीव्स की लेंथ रहेगी उसके अकॉर्डिंग हमने यहाँ पर मार्क लगा लेना है इस तरीके से और इसको फोल्ड कर लेना है, ठीक है। इस तरह से मार्क लगाएंगे और फोल्ड कर लेंगे। और फ्रेंड्स इसमें मैंने पाइपिंग लगानी है, तो मैं इसकी पाइपिंग लगाना मैं इसमें नहीं बताऊंगी। तो इस तरीके से आप इसको फोल्ड कर लीजिएगा और पाइपिंग किस तरीके से लगाते हैं उस पर भी मैंने वीडियो डाली हुई है चैनल पर, आप देख लीजिएगा। तो दोनों स्लीव्स हमने यहाँ पर रेडी कर ली है। अब देखिए हमने क्या करना है, जो कुर्ती का फ्रंट पार्ट लेना है उसमें हम नेक बनाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स नेक के लिए मैंने यहाँ पर जो lining का कपड़ा था वही ले लिया है और lining के कपड़े को मैंने यहाँ पर डबल करके लिया है, ठीक है। अगर आप भी lining का कपड़ा ले रहे हैं नेक में तो उसको डबल कर लीजिएगा। और ये देखिए इसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर इसकी कटिंग कर लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। ये देखिए, और फ्रेंड्स अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और ये देखिए यहाँ पर नेक को मैंने बनाकर रेडी कर लिया है। अब यहाँ पर हम प्लेट्स की मार्किंग करेंगे। तो ये देखिए इसके बाद हमने प्लेट की मार्किंग करनी है। जो lining वाली हमारी कुर्ती होती है उसमें पहले प्लेट की मार्किंग मैं नहीं करती हूँ, उसकी प्लेट की मार्किंग मैं बाद में करती हूँ, ठीक है। अगर बाद में हम मार्किंग करते हैं तो उसमें फिटिंग बहुत ही अच्छी आती है। अब देखिए दूसरी साइड पर भी हम इस तरीके से मार्क कर लेंगे कैंची को रखकर। ये देखिए, अब देखिए दूसरी साइड मार्क आ गए हैं, इनको भी हम गहरा कर लेंगे इस तरह से।
ठीक है? अब देखिए जो हमने मार्क लगाए हैं, उन पर हम कच्ची सिलाई लगाएँगे। ये देखिए, जो मार्क लगाए हैं उन्हीं के ऊपर हमने यहाँ पर कच्ची सिलाई लगानी है, ताकि जो हम इसमें प्लेट डालेंगे तो वो अच्छे से जो हमारा कपड़ा है वो फोल्ड हो जाएगा। कई बार क्या होता है कि हमारी जो प्लेट डालते हैं उसमें अगर ऐसे सिलाई नहीं लगाते हैं तो जो हमारा मेन फैब्रिक है उसका कपड़ा इधर उधर हो जाता है और उससे फिनिशिंग नहीं आती है हमारी प्लेट में। तो हमने पहले इसको कच्चा करना है और फिर इसकी प्लेट लगानी है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर प्लेट लगा लेंगे हम। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से अब आर्म होल वाली प्लेट लगाएँगे हम और प्लेट को हम देखिए यहाँ से स्टार्ट करेंगे। और ये देखिए जो जहाँ तक हमने मार्क लगाया है वहाँ तक प्लेट को लगाकर हम ख़त्म कर देंगे। अब साइड वाली प्लेट हम लगा लेंगे और फ्रेंड्स इस पर भी मैंने वीडियो डाली हुई है, आप चैनल पर विजिट कर सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे या हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो इसी तरीके से हमने दूसरी साइड पर प्लेट लगा लेनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने प्लेट लगा कर रेडी कर लिया है और इसके शोल्डर को भी ज्वाइंट कर लिया है और इसके फिटिंग की मार्किंग मैंने यहाँ पर कर ली है। ठीक है, अब देखिए कटिंग करते समय जो हमने फिटिंग की मार्किंग की थी वो देखिए हाफ़ इंच अंदर की साइड हमारा मार्क आ रहा है। अब जो हमने फिटिंग की मार्किंग की है वो हाफ़ इंच बाहर की साइड है, ठीक है, कमर पर आ रहा है ये, ठीक है, चेस्ट पर नहीं आएगा हमारा, कमर पर हमारा हाफ़ इंच का इसमें गैप आता है, ठीक है। अब देखिए फिटिंग की हम यहाँ पर सिलाई कर लेते हैं और सिलाई को हम यहाँ पर डबल करेंगे ताकि हमारी कुर्ती जो lining वाली कुर्ती है, कई बार क्या होता है कि टाइट वगैरह हो जाती है तो उसको हम आसानी से खोल सकते हैं। अब देखिए एक्स्ट्रा जो मार्जिन है उसको हम कट कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पर हमने क्या करना है, देखिए जो हिप हमारा है, हिप का जो नाप है हमारा, ये देखिए यहाँ पर साढ़े चौबीस इंच मैंने हिप की मार्किंग की थी और फिटिंग की है। तो यहाँ पर घेरा भी हमने स्ट्रेट रखना है, इतना ही साढ़े चौबीस इंच पर हम यहाँ पर मार्क लगाएँगे, ठीक है। अब देखिए दो दो इंच दोनों साइड पर हम मार्क लगा देंगे क्योंकि चार इंच हमारा ये एक्स्ट्रा था इसमें, ये देखिए, ठीक है। अब यहाँ से हमने स्लिट्स फोल्ड कर देने हैं, लेकिन मैं इसमें पाइपिंग लगाऊंगी, मैंने इसमें पाइपिंग लगानी है। तो फ्रेंड्स अगर आपने पाइपिंग लगानी है तो पाइपिंग लगा लीजिएगा और नहीं लगानी है तो आप इसको ऐसे ही फोल्ड कर लीजिए। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर पाइपिंग लगाकर और दोनों स्लिट्स को रेडी कर लिया है।
उसके बाद ये देखिए जो नीचे की साइड जो हमारी लेंथ है हमारी कुर्ती की, उसके अकॉर्डिंग हमने यहाँ पर फोल्ड कर देना है कुर्ती को। ये देखिए, और जो ये सिलाई है ये भी कच्ची सिलाई लगेगी, बाद में हम इस पर तुरपाई करेंगे। अब उसके बाद ये देखिए हमने स्लीव्स को अटैच करना है। स्लीव्स को अटैच करने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहले हमने क्या करना है, ये देखिए स्लीव्स को उल्टा करके हम अच्छे से सेट कर लेते हैं। और जो आर्म होल है हमारा उसको ये देखिए इस तरीके से सेट करेंगे। एक तरीका तो ये होता है स्लीव्स को अटैच करने का, इस तरीके से हम नाप लेंगे और जहाँ तक हमारा जो हमारी जो फिटिंग की सिलाई आई है वहाँ तक हम इसमें मार्किंग कर लेंगे, ठीक है। और एक हमारा जो मेथड है ये है, इस मैं इस तरीके से करती हूँ कि जो फ्रंट हमारा आर्म होल होता है उसको मैंने नाप लेना है और उसमें हाफ इंच कम कर देना है, ठीक है। आपको जो इजी लगे आप उस तरीके से कर लीजिएगा। और अब देखिए यहाँ पर बॉटम पर हम लगा लेते हैं मार्क साढ़े छः इंच पर, और जो हमने मार्क लगाए हैं उनको एक दूसरे से मिला देंगे, ठीक है। और स्लीव्स की फिटिंग की सिलाई हम यहाँ पर लगा लेते हैं, ये देखिए। और फ्रेंड्स बहुत ही फिनिशिंग से हमारी कुर्ती स्टिच होकर रेडी हुई थी। ये देखिए अब हम इसको सीधा कर लेंगे इस तरह से, स्लीव्स को सीधा कर लेंगे और अब हम इसको कुर्ती में अटैच करेंगे, ठीक है। अब देखिए जो हमारी स्लीव्स है उसको मैंने सीधा कर लिया है और कुर्ती हमारी उल्टी है, ये देखिए आप देख रहे हैं। अब देखिए आर्म होल से स्लीव्स को हमने अंदर कर दिया है और ये इस तरीके से जो सिलाई हमारी लगी है दोनों की, कुर्ती की भी और स्लीव्स की फिटिंग वाली सिलाई को हमने एक दूसरे से मिलाकर और जो मार्जिन है उसको एक दूसरे के अपोजिट साइड फोल्ड कर देंगे और यहाँ से सिलाई को स्टार्ट कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए जो हम यहाँ पर सिलाई लगाएँगे उसमें हमने कपड़े को खींचना नहीं है, स्लीव्स के कपड़े को नहीं खींचना है और जो कुर्ती का कपड़ा है उसको भी नहीं खींचना है, हल्के हाथ से हमने यहाँ पर सिलाई लगानी है, ठीक है। तो ये देखिए सिलाई लगाकर मैंने कंप्लीट कर लिया है और देखिए बिल्कुल फिनिशिंग से हमारी स्लीव्स अटैच हो गई है। और तो दोनों स्लीव्स को हम इसी तरीके से अटैच कर लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो मैं टिच लगाऊंगी इसमें शोल्डर पे, उसके लिए यहाँ पर मैंने स्ट्रिप रेडी कर ली है और इसको यहाँ पर लगा देते हैं। ये देखिए तो दोनों शोल्डर पर मैं इसको लगाकर रेडी कर लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स कुर्ती हमारी रेडी हो गई है और ये देखिए कितना सुंदर लुक आया है हमारी कुर्ती का, बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हमारी कुर्ती सिल के रेडी हुई है। ये देखिए ये इस तरह से, ठीक है। आई होप फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर से कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में इसी तरीके की नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.